दस रुपए के खर्चे में थाली भर भर के बनाओ। दोस्तों, ये रेसिपी आज जो हम बना रहे हैं, बहुत ही टेस्टी लगने वाली है बच्चों को और हम मुरमुरे से ये रेसिपी बनाएँगे। तो चलिए देर ना करते हुए बनाते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर एक बाउल में मुरमुरे ले रही हूँ। अगर मुझे ज़्यादा की ज़रूरत पड़ी तो बाद में ले लूँगी। अभी एक बाउल लिया है और इसको डाल देते हैं मिक्सी जार में, क्योंकि हमने इसका पाउडर बनाना है। तो देखिए पाउडर इस तरह से हो गया है, इसको हम छान कर लेते हैं। ये छान लिया है और इसको माप लेते हैं दोबारा से कि ये कितना बना है। दोस्तों, अभी ये एक बाउल से कम रह गया है तो मैं इसको थोड़ा सा और भर लेती हूँ, यानी थोड़े से मुरमुरे और लेकर उसका पाउडर बना लेती हूँ। तो ये मेरा टोटल हुआ एक बाउल से थोड़ा सा कम इस तरह से, और डाल लेते हैं इसको एक बड़े बर्तन में। डाल लिया है और इसमें डालेंगे दोस्तों बेसन वन फोर्थ कप, यानी जितना मेरा murmura है उसका वन फोर्थ कप मैं ले रही हूँ बेसन। बेसन आप छान कर ले। तो इस तरीके से मैंने बेसन भी ले लिया है और इसको मिक्स कर दें अच्छे से। अच्छे से मिक्स होने के बाद ही आपने ये रेसिपी बनानी है। अब देखिए ये मिक्स हो चुका है। अब लेते हैं एक कढ़ाई। कढ़ाई को आपने गैस पर रख देना है और इसमें पानी डालेंगे। अब पानी कितना डालना है? पानी उतना डालेंगे जितना हमारा मुरमुरे का पाउडर था। तो इस तरह से पानी ले लिया है और इसको कर देते हैं गर्म। जब ये पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच नमक का। तो इसको मिला देते हैं और पानी को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। पानी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और इसमें डाल लेते हैं वही पाउडर जो हमने बेसन और मुरमुरे का बनाकर रखा था, यानी मुरमुरे और बेसन का आटा इसमें मिला लेते हैं और गैस को आपने सिम रखना है। यहाँ पर दोस्तों आपने इसको हिलाते रहना है जब तक कि इसका टाइट सा डो तैयार ना हो जाए। इस तरीके से देखिए। अब दोस्तों ये चिपकने लगा है क्योंकि पानी हमारा सारा इसमें से सूख चुका है। बस इसी स्टेज पर आपने बंद कर देनी है गैस और इसे निकाल लेना है एक परात में या फिर बड़े बर्तन में निकाल सकते हैं, बड़ी थाली में निकाल सकते हैं। इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। देखिए इस तरह से मैंने ये फैलाकर रख दिया है। अब ये ठंडा हो जाएगा ना, तभी हम अपनी रेसिपी तैयार करेंगे। अब आपने क्या करना है, अब दोस्तों ये ठंडा हो चुका है, थोड़ा सा इसको इस तरह से मैश कर दें। बिल्कुल ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है, बिल्कुल एकदम से थोड़ा सा ये हल्का सा गर्म रहना चाहिए ताकि आपके हाथ इस पर लग जाए। अगर दोस्तों ये ठंडा भी हो जाए ना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप 10-15 मिनट के बाद इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये ठंडा हो चुका है। अब इसमें मिलाते हैं एक वो चीज़ जिससे आपकी ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बन जाएगी। इसमें डालते हैं कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर दोस्तों आपने इतना लेना है जितना बेसन लिया था, जितना हमने बेसन लिया था उतना ही कॉर्नफ्लोर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके इसको डाल लेते हैं। कॉर्नफ्लोर को मिला लेना है, इसमें से अच्छे से इसको गूंदना है, जैसे हम रोटी का आटा गूंदते हैं बस ऐसे ही गूंदना है। दोस्तों ये क्योंकि ये बेसन है और मुरमुरे का आटा है, ये नीचे चिपकता रहेगा, तो आपने थोड़ा सा इसमें तेल डाल लेना है।
थोड़ा सा ऑयल डालकर आपने इसको गूंद लेना है अच्छे तरीके से। जब ये अच्छे से मिल जाए ना कॉर्न स्टार्च कॉर्न स्टार्च दोस्तों आपने थोड़ा थोड़ा करके ही मिलाना है। ये देखिए हमारा डो हो गया है रेडी और जब ये अच्छे से मैश हो जाएगा तो ये हाथ पर नहीं चिपकेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आटा हमारा रेडी है। अब आपने हाथ धो लेने हैं। हाथ धोकर फिर अगर आप इसको हाथ लगाओगे ना तो ये बिल्कुल भी हाथ पर नहीं चिपकेगा। तो ऐसा ही डो हमने तैयार करना था और इस पर लगा लेते हैं थोड़ा सा ऑयल ताकि पपड़ी वगैरह ना बने इस पर। तो लगा लिया है, ये डो हमारा रेडी है। अब दोस्तों हमने इसको शेप देनी है इस तरीके से। थोड़ा सा डो लें इस आटे में से और इसके इस तरह से लंबे लंबे पीसेस कर लें। जैसे kurkure होते हैं, बस उसी शेप में आपने इसको कर लेना है। सीधे हों या टेढ़े हों, कैसे भी आप कर लें। हाथ पर तेल लगाकर ही आपने थोड़ा सा पोर्शन इसमें से लेना है और जैसे मैं कर रही हूँ, बस ऐसे ही आपने करनी है, इस शेप में बना लें। तो इस तरीके से दोस्तों आपने सारी रेडी कर लेनी है बना बना कर। तो देखिए दोस्तों मेरे सारे रेडी हो चुके हैं। अब क्या करेंगे, अब लेते हैं कढ़ाई में तेल। तेल को आपने एक बार अच्छे से गर्म कर लेना है। अच्छे से गर्म होने के बाद आपने गैस को सिम कर देना है और सिम गैस पर दोस्तों आपने जो ये बत्तियाँ सी हमने बनाई है वो डाल लेनी है। थोड़ी थोड़ी करके डालें और उतनी डालें जितनी आपकी कढ़ाई में आ जाए इजीली। तो इस तरीके से दोस्तों आपने अल्ट पल्ट करते हुए इसको सेकना है। गैस आपने सिम ही रखना है। यदि दोस्तों आप गैस को हाई फ्लेम पर करेंगे तो क्या होगा, बाहर से तो ये अच्छे से सीख जाएँगे, अंदर इनमें जाली नहीं पड़ेगी, अंदर से ये कच्चे रह जाएँगे तो वो नरम पड़ेंगे। तो इनको kurkure स्टाइल में बनाने के लिए आपने गैस को सिम ही रखना है। पाँच मिनट आप सिम रखें, जब ये अंदर से सीख जाए तो आपने हाई फ्लेम पर इसको सेक लेना है। टोटल एक बैच सात से आठ मिनट लेगा बनने में। तो इस तरह से आपने फ्राई कर लेना है सारे बैचेज। तो ये हमारे रेडी हो चुके हैं। देखिए ब्राउन होने तक आपने तलना है। इसमें कोई और मसाला हमने नहीं डाला है। बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट से आपकी रेसिपी तैयार हो जाएगी। तो इस तरीके से ये ब्राउन होने तक आपने फ्राई करने हैं। देखिए हमने सारे बैचेज जो हैं वो फ्राई कर लिए हैं और आपने बड़ी छलनी में डालकर इसको रखना है ताकि बिल्कुल भी ऑयल इसमें ना रहे। जितना भी थोड़ा बहुत ऑयल रह जाए वो नीचे निकल जाएगा इस तरीके से। दोस्तों ये रेसिपी जो है बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनेगी, एक बार ट्राई करके जरूर देखना। इस तरीके से दोस्तों मैंने सारे छलनी में निकाल लिए थे। देखिए जो थोड़ा बहुत ऑयल था इसमें नीचे निकल गया है। अब ये बिल्कुल ऑयल फ्री है। देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ इसको। देखिए कितनी बढ़िया जाली पड़ी है इसमें, बाहर से kurkure, अंदर से भी kurkure, दोनों साइड से kurkure. खाने में आपको मजा आ जाएगा, बच्चे इसको बहुत ही पसंद करेंगे। दोस्तों ये हो गए हमारे kurkure रेडी। इस तरीके से आप घर पर बना सकते हैं। अभी रुकिए दोस्तों, अभी थोड़ा सा ट्विस्ट बाकी है इसमें। इसको डाल लेते हैं प्लेट में और प्लेट में डालकर दोस्तों आपने इसके लिए करना है मसाला रेडी। ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे, बस हमने क्या डालना है, एक चम्मच हम ले रहे हैं चाट मसाला, जो हम फ्रूट वगैरह पर डालकर खाते हैं, बस वही चाट मसाला है। चाट मसाले में सारे मसाले ऑलरेडी पहले से ही होते हैं, इसलिए हम ज़्यादा मसाले इसमें नहीं डालेंगे। और डालेंगे एक चम्मच के करीब डेगी मिर्च। इसका दोस्तों तीखापन तो नहीं आएगा ज़्यादा, हल्का सा आएगा और कलर इसमें बहुत बढ़िया चढ़ जाएगा। तो इन दोनों को आपने अच्छे से मिक्स करना है पहले। मिक्स करने के बाद ही आपने इन कुरकुरों में डालना है और इसको मिक्स कर देना है। देखिए आ गया ना कलर बढ़िया सा, बहुत ही टेस्टी रेसिपी बन गई है हमारी आज की। तो इस तरीके से दोस्तों आप बच्चों के लिए घर में बना सकते हैं। आज के बाद आप कभी भी kurkure जो है वो बाहर से नहीं लाएंगे, बस घर में ही दस रुपए के खर्चे से चटपटे kurkure बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आज की आपको हमारी रेसिपी? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी ही एक और रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय।